हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होगे आपके सामने यहाँ पे दो कार्ड है यह कार्ड नमबर वन और यह कार्ड नमबर टू आज के जो रिडिंग है उसका टॉपिक आपको पता ही है आज हम देख रहे हैं आपके लिए एंजल्स क क्या करना है दोनों कार्ड को बहुत ध्यान से देखना है जो कार्ड आपको अपनी और और करषित कर रहा हो तुछ थे फिर बहुत कार्ण से दोनों कार्ट को देखिए ध्यान लगाएं फिर आप कार्ट को चुनिए रिटिंग का टॉपिक मैंने आपको बता ही दिया है कि क्या है आने वाला समय में क्या गुड नियूस मिल सकती है कौन सी खुशकबरी मिल सकती है आपके लिए एंजल काइडेंस क्या है स्टार्ट कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं क्योंकि कभी कबार ऐसा हो जाता है ना कि चीचे जो होती है वो रिपीट हो जाती है तो आपको अच्छे से मिक्स नहीं थे लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि कभी कबार ऐसा होता है ना कुछ चीचे हमें बार बार बताने की कोसिस की जा रही होती है तो बार-बार रिपीट होती रहती है लेकिन चलिए तो अच्छे से मिक्स करना ही चाहिए चबिए आपके मनमें अगर कोई प्रशन चलना है तो यहांसर आप चाहते हैं यहांसर अफिलाफ करीच तो देखिए यहां पे आपकेद करीयर सब कुछ ठिक निसन आतरा है अब कुछ ऐसे काम में है किसी ऐसी में आपको सफलता नहीं मिल लइंद है किसी ऐसा सभ में चाह रहा है तो पर से अपने करियर से उसके लिए फिर से आपको एक बास जरूर सोचना चाहिए आंसर जो आप यसा नो में जो सोच रहे तो फिप्टी-फिप्टी आ है अगर आप चाहते हैं कंटिन्यू रहना तो फिर आप कंटिन्यू रहें आप मेहनत करेंगे चीज़ों में सुधार आएगा ठीक है ऐसा नहीं कि एकदम से नो है नो वाला भी नहीं है यहापे आपके लिए मतलब यह है कि अगर आप आप नहीं छोड़ पा रहे हैं चीजों को मुवा नहीं कर पा रहे हैं नहीं बदल पा रहे हैं तो तो तंटीन्यू रहिए आप ठीक है बस उस चीज़ को एक नए तो नहीं कर सकते हैं तो क्या किया जाए तो आप चाहे तो कुछ नया कर सकते हैं आप किसी के साथ या फिर कुछ और आप्शन अपने बिजनस में कर सकते हैं कि आप इस चीज के साथ इस चीज का भी बिजनस करेंगे ठीक है कुछ नए तरीके से हो सकता है आप कहीं से समान ले की कोसिस करें तब आपको सही डियरेक्शन जो कहते हैं जिसमें आप सफलता चाहते वह आपको मिल जाएगी और साथ में हैं कि अपने आप एंजल से कैनेक्ट हो रही है और हमेशा उनसे कम्यूनिकेशन मतलब होता है और क्लियर रखिए और आंसर आपको जरूर मिलेगा आपको सला भी मिलती रहेगी डिरेक्शन भी आपको दिखता रहेगा और बहुत जल्दी जो भी नुकसान अगर आपको कुछ हुआ है किसी चीज को लेकर ना तो उसका आपको रिकाबरी के ल से क्लिठे कि कार्श को मित करना वहुत जरूरी होता है याज तो रही है तोवहीं हम जब करेंगे टॉप्रिया थी अलग तरीके से होता ओता है चलिए अभी हम देख लेते हैं कि आपके लिए गुट नियूस क्या है इस हटे आपको क्या गुट नियूस मिल सकती है या फिर आने वाले समय में कुछ समय तशकी लिए देखेंगे बहुत लंबा समय नहीं देख रहे हैं लेकिन हमारा जो होगा वो तो यहां पर रियूनियन किसमिते हैं आख तो अपने अंदर थोड़ी से समझदारी ले आएए थोड़ी से जिमदारी ले आएए और दो चीजों को थोड़ा सझब सम्झदारी जिम्दारी से देखेंगे ना तो जो हकीकत है वो भी नज़ल आपको आएकि हो सकता है जो आप समझ रहे हैं वैसा और यह काड़ आपके लिए निकला बहुत लिए तो आपको अच्छानक से लाब होगा यह सब्सक्राइब को बहुत अच्छा जाने वाला है पैसे को लेके होगा टिपल सेवन है मेरिकर का नंबर है अगला पार्टनर खोच रहे है बात होगी और मुलाकात नहीं हो रही है मुलाकात भी होगी यहां पर जो भी चीज़े चल लाइथी मिसंदर्स्टैंडिंग चल लाइथी तो वह भी सॉल हो जाएगी बहुत अच्छे कारड आए हैं आपके लिए पैसे को लेके बदलाओ के ल है बहुत पॉजिटिव सोच की रखनी है आपको जो भी चीज़े मैंने बताई है गुर्णियोंस के लिए दो ही चीज़े मुझे दिखी और जो अपने आपने पूरी है मतलब इससे बहतर गुर्णियोंस क्या होगी कि आपका आपके पार्टनर से फिर से अगर आप बात कर कर रहे हैं रिलेशेयर्शिप में आना चाहा रहे हैं तो वोगा मुलाकात होगी फैमली वालों से दáticas होगी और उसा लग रहा है कि क्ट कर दार नुणा सब छीजे थाइसे आप समझ जाने ये आपके लिए हैं स्री रंगनाची का कार्ड है आपके लिए है सांत चित रहें केवल संभव से ही बहुत सागर को पार किया जा सकता है यही इसकी गोपनी ये कुंची है आपके लिए कार्ड है मैं अपना सर्वर से इस परम शक्ति को समर्पित करता हूं मैं इस दैवी अनुकंपुमा को विनीत भाव से ग्रहन करता हूं देखी क्या है जो भी चीजे जिवनें मिली हैं सबसे पहले तो उसके लिए हमेसा थैंक फूल रहना चाहिए दूसरा आपके थे चीजों को कुछ ऐसी समिए आपने हो रहा है जिसको आपको प्राप्त करना ही करना जैसे आपके कार्ट में स्टार्टिंक से दिख रहा है की चीजों को आप घ्रका्या आप जिसमें हैं उसी चीज को आपको ठीक करना हूँ आप जानते भी हैं कि बहुत मुश्किल हो रहा है इसलिए कि बहुत जल्दी आप में चेंज भी देखने को मिलेगा उस चीज में लेकिन उसके लिए आपको इस चीज और भी करने हैं आपको बहुत ध्यान से पॉजिटि लेकिन आपको अपना भविश्य देख रहे हैं उस इंसान के साथ अपना फ्यूचर देख रहे हैं आपको वही चीज चाहिए तो वह जल्दी हो नहीं पा रही है प्रिपटिश चांस समय आपको सला के तौर पे मैंने आपको बताया था ना यहां पर अगरी कार्ड आपके लिए हैं अपने मंतत विचारों कर्मों की सुध्धिकरंड के लिए उन्हें आत्नी बोधि की अगरी में समपित कर जिए यहां पर फिर आत्म बंधन की बात आ रह यहां पर मासीता कार्ड आपके लिए आया है निराश ना हो आत्मा की सेश्टा के बोध के लिए हर प्रकार का अनुभव आउश्चा के देखिए क्या होता ना जीवन में हार जीत सब कुछ आपको सामना करना ही करना पड़ेगा करना पड़ता है करते हैं लोग और निराश हो चाहे जितने भी कंकर पत्थर क्यों ना आए लेकिन आप में लक्षी तक ज़रूर पहुचेंगे वीडियो को फिर से एक बार सुन लीजेगा आपको चीज़े बहुत अच्छी से क्लियर हो जाएंगी अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कमें सब्सक्राइब की कीजेगा तो आए देख लेते हैं जिन लोगोंने भी कार्ड नंबर दो चुना है आपके लिए क्या है एंजल गाइडेंस और क्या गुड़ नियूज आपको बिलने वाली है यह कार्ड नंबर दो अगर आपने यह वाला कार्ड चुना था ना तो आपके लिए क्या अपके मन में कोई प्रश्ण चलना है तो उसके बारे में आप आप सोचते रहें बहुत अच्छे काड़ आगे आपके लिखियो यह फ्टाब अच्छापका जाने वाला है आने वारत समय बहुत अच्छा आपका होने वाला है जो भी बदलाव आएगा जो भी चाहे कोम कौन प्रीगा आप खुथ करें यह किन ő में करीब आयेगी सफलता बिलकुल आपको मिलेगी फोड़ा समय लग सकता है हमें आपके कार्ड फिरा क्या दिखा काइभ आम अरुकी सब्सक्राइब करें बात नहीं रही है या किसी वज़ें से आप अपने अपने नहीं मिल पारे हैं तो संभाव नहीं बनेंगी और अपने अपनें से मिलेंगी घर जाएंगी गर नहीं जा पारे हैं तो और यहां पर री यूनियन का भी कार्ड है वाँ ग्रीट फ्यूचर जैसे दिख रहा था आपके स्टार्टिंग से यह आपके कार्ड में दिख रहाता है कि सफलता है और अबंडन से सक्सेस है बनी है और सब कुछ है उसी तरह का जो फ्यूचर यान प्रक्राइब और तो यह जो चुपाएं नहीं जीजों को बताएं तभी उसमें आपको चैंज मिलेगा देखने को यहां पर साथ नंबर का कार्ड है और यहां पर लग रहा है जैसे कि अगर आपके पार्टनर आपसे करनेक्ट में नहीं है बात नहीं हो रही है मैसेज नही डेकिन अब कनेक्शन देखनेार है इस अपते आपको लाइक में कापी आप देखने को मिलेगा जो कि आप के परसनल लाइफ मुझे देख रहा है proceedaben तो қ stycket नहीं हो ना किया अच्छा जा रहा है तोश्में में अब ही तक एक महीने को मिलेखने को धेखने मेंसके अपकि ऐ के लिए जो good news था उसमें भी कहीं न कहीं दिखा रहा था कि great future बहुत अच्छा future है और जो आपके लिए सला के तौर पर हम cards देख रहे थे उसमें भी काफी ज़रा सक्सिय सफलता की cards आयते हैं बहुत ही positive card हैं यह आपके के ही कर्मों से ही यह सफलता आपको मिलेगी आपको खुद विश्वास करना होगा चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके लिए card आगया है सूरिय ठीक है सच्ची प्रतिवा यह उंगुड का दमन संभाव नहीं है अपनी छमताओं में गौरो और विश्वास का अनभाव करें अकसर ऐसा होता है ना हम बहुत काबिल होते हैं लेकिन कभी कभी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काबिल नहीं है और वो आपसे आगे निकल जाते हैं और सममान ही सोचना है अपने मन में लेकिन कभी किसी की प्रतिवा चुला सका है किसी नहीं चुराया है तो आपके आंदर जो गुर्ण है उसे कोई चुला नहीं सकता है उसका कोई दमन नहीं कर सकता है और उसका कभी भी निरादर मत कीज़े, ठीक है, मापार्वती का काड़ आपके लिए है, अपनी उपसिती का बोत कराने में संकोज ना करें, दिन रहते हुए दयालू रहें, ठीक है, मंगल का काड़ आपके लिए है, अपने भीतर व्याप्त दहकती वासना द्वारा अपने अच्छाए ना होने ने, सांथ होकर अपनी समस्ता को विक्सित करें, कभी को ऐसा होता है ना, निराशा जब होती है, आदमे को सफलता मिलती है, तो अंदर से अंदर इंसान काफी जारा परिशान हो जाता है, जिसके वज़े से वह बहुत दिगलट डिसीजन लेने लगता ह है, और हमें सा परिशान वाला एक सोच बन जाती है, इनसान की नेगेटिव एनर्जी में रहने लगता है, जड़ातर वो इंसान, जिससे चीज़े क्लियर हो जाएंगी, और आपको पज़ावीश लेगा तच्छा है, इसे चीज़े क्लिए का कार्ड है, आपके लिए हर रि चीज़ का रिजूल्ट आपको देखने को मिलेगा, अच्छा बुरा जो भी आप दिसेजन लेंगे ना उसका परिद्राम देखने को मिलेगा, भी एक डिसेजन है, बहुत साही लोग सौछते हैं कि नहीं है, लेकिन त्याग भी एक डिसेजन होता है, जो हम कह देते हैं छो है मुझे नहीं पता है कि आपकी लाइफ की सिच्वेशन क्या है लेकिन बहुत साय लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी यह सेम सिच्वेशन लाइफ की है तो विल्कुल आप फॉलो कर सकते हैं अगर नहीं यह सेम सिच्वेशन तो फॉलो करने की जरुवत नहीं है उमीद करते है आपको आज की रिडिंग पसंद आई होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज कमेंट करके ज़रूर पताईएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाइ फ्रेंट